जय माँ, जय गुरुदेव। मुझसे बहुत सारे दर्शकों ने lalita trishati के ऊपर मैं विवेचन करूँ ऐसा अनुरोध किया था, तो आप लोगों के इसी रिक्वेस्ट पर lalita trishati के मंत्रों को समझाने का प्रयास कर रही हूँ। मैं अपने सभी गुरुजनों के चरणों में प्रणाम करती हूँ और आपके अंदर बैठी lalita देवी को प्रणाम करती हूँ और आशीर्वाद मांगती हूँ कि ये lalita trishati के जो 300 नाम हैं, इनके भावार्थ को मैं समझा पाऊँ। अर्थ समझाना आसान होता है, अर्थ तो बहुत जगह है, लेकिन भाव इन अर्थों में निकल करके आए, यही मेरा प्रयास है। lalita trishati, जैसे कि त्रिशती नाम से ही समझ में आ गया होगा, 300 नाम है इसके अंदर, 300 मंत्र हैं। एक इसकी खास बात यह है कि lalita tripurasundari की जो साधना होती है उसमें अलग-अलग लेवल के मंत्र होते हैं। बाला मंत्र होता है, दीक्षा के समय पे गुरु के पास जब जाते हैं तो गुरु से वाग्बीज मंत्र, बाला मंत्र और फिर पंचदशी या पंचदशाक्षरी और फिर षोडशाक्षरी मंत्र, ये चार लेवल। और srividya में lalitha sahasranama जानना, lalita trishati जानना और खड्गमाला जानना, खड्गमाला इत्यादि और उनके ग्रंथों को जानना, जब कोई विद्यार्थी ये सब कुछ जानता है तब उसको कहते हैं कि अच्छा, यह भी srividya के प्राथमिक स्कूल में है। और उससे भी ऊपर जब कभी srividya तंत्र के और भी तत्वों में वो जब जब सीखता है, जैसे कि 36 तत्व जिससे सृष्टि बनी, ब्रह्मांड बना, शरीर के विभिन्न कोश, साधना के विभिन्न भाव, करते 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 मंत्र, मंत्रों के आ, मंत्रों के स्वरूप, जब कोई यहाँ पर पहुंचता है तो उसको कहते हैं अच्छा अब ये सेकेंडरी लेवल में पहुंचा है। और जब कोई इतना करते करते अंतर्याग और अंतर्याग से महायाग पहुंचता है तब उसको कहते हैं अच्छा अब अब ये साधक, इसका पूर्णाभिषेक अब हुआ है। तो srividya में अलग अलग लेवल हैं। कई बार लोग दीक्षा के बारे में पूछते हैं। मंत्रों को जानने के लिए, मंत्र साधना को समझने के लिए आपको दीक्षा लेनी चाहिए कोई योग्य गुरु के पास, जो आपको अभी जो मैंने आपको इतनी सारी बातें बताई srividya में, जो आपको समझा सकने में समर्थ हो, उसके पास आप जाएं, उससे सीखें और साधना जैसे गुरु सिखाएं वैसे कीजिए। क्योंकि srividya में न केवल अर्चन है, ये जो lalita sahasranama, ये सब तो बहुत प्रथमा लेवल है। srividya के यंत्र को समझना, यंत्रार्चन करना, यंत्रों के देवी देवताओं को समझना, ये सब के ऊपर वीडियोस पहले मैं बना चुकी हूँ। खड्गमाला स्तोत्र की सीरीज़ पूरी बन चुकी है, उसमें सभी srividya sriyantra में जो पूजा होती है उसके अंदर सारे के सारे जो देवी देवताएं हैं उनका उनके बारे में वर्णन किया गया है। तो जिन लोगों को अगर कहीं, मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे आते हैं जो अलग अलग स्कूल से आए लेकिन आ, किसी कारणवश अपने गुरुजनों से वो सीख नहीं पाए इतने डिटेल में, तो आप लोग उन वीडियोस को भी देख करके उससे भी आप लोग लाभ प्राप्त कर सकते हैं। और जैसे मैंने कहा lalita sahasranama, इसके भी वीडियोस बन चुके हैं, आप उन वीडियोस को सुन करके भी lalita sahasranama क्या है, उसकी फल उसकी फलश्रुति क्या है, फल क्या है, आप ये सब कुछ सीख सकते हैं। इनकी भी सारी वीडियो सीरीज बन चुकी है। अब आते हैं lalita trishati पर। दोनों ही lalita sahasranama हो या lalita trishati हो, ये दोनों ही ब्रह्माण्ड पुराण से लिए गए हैं। और हयग्रीव भगवान जो कि विष्णु अवतार हैं, और हयग्रीव भगवान और अगस्त्य मुनि, इनके बीच के ये संवाद हैं। और हयग्रीव भगवान ने अगस्त्य को, अगस्त्य महामुनि को lalita sahasranama दिया, लेकिन इस करने के बाद भी अगस्त्य महामुनि को एक सेटिस्फैक्शन, एक संतोष जैसा प्राप्त नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि गुरुदेव, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ और कमी है, शायद आप आपने पूरी तरह से मुझे सब कुछ दिया नहीं है, तो कुछ और भी गुह्य है क्या? तो गुरुदेव ने सोचा क्या करूं। गुरुदेव ने फिर ध्यान किया हयग्रीव भगवान ने, और ध्यान में उनके सामने साक्षात ललिता अंबिका कामेश्वरी और भगवान कामेश्वर ये दोनों प्रकट हुए और दोनों ने कहा कि तुम अगस्त मुनि को अब ये lalita trishati दो, ये गुह्याति गुह्य है, ये सबसे गुह्य है। अब इसमें गुह्यतम बात क्या है? जो lalita tripurasundari के जो पंचदशाक्षरी मंत्र हैं उनके ही बीजाक्षरों पर ये पूरी त्रिशती बनाई गई है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि अगर हमें दीक्षा नहीं मिली तो क्या हम नहीं ये कर सकते? नहीं, ऐसी बात नहीं, आप कर सकते हो, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं छोटी उम्र से करती आ रही हूँ और बहुत लोगों को दिया है और लोगों को इससे फ़ायदा ही हुआ है। अब क्या फल होता है? जो lalita sahasranama का फलश्रुति है वही इसका फल है। आपके ऊपर यदि कोई तंत्र बाधा है वो निकल जाएगी, भूत प्रेत पिशाच आपको परेशान करते हैं वो निकल जाएंगे। लेकिन इन दोनों के लिए एक शर्त जरूर होती है lalita trishati की, जब आप साधना करोगे या चैंटिंग करोगे, नॉनवेज खाना बंद कर देना प्लीज़।
अंडा तक भी, अंडा, मछली, मटन, कोई भी प्रकार का मांस बंद कर दो। यदि आपके अंदर कोई शराब इत्यादि की आदत है, हर प्रकार का शराब, उसको आप बंद कर दो। आपके अंदर थोड़ी व्यभिचार वाली यदि आदतें हैं तो उनको आप बंद कर दो। ये तीन नियम आप एकदम कड़काई से पालोगे तो तंत्र बाधा और भूत प्रेत की बाधा भी दूर हो जाती है। lalitha sahasranama जिस घर में होता है उस घर की वाइब्रेशन अलग हो जाती है और lalita trishati भी उतना ही पावरफुल है। तो ये एक बात। दूसरी बात, आपको धन की कोई प्रॉब्लम हो रही है, नौकरी में कोई बाधा है, तो त्रिशती भी आप पढ़ सकते हो। lalitha sahasranama थोड़ा ज़्यादा समय लेता है, त्रिशती पढ़ने से बहुत जल्दी से हो जाते हैं वो, क्योंकि 300 नाम है, कहाँ हज़ार नाम कहाँ 300 नाम, तो जल्दी आप कर सकते हो, तो बिल्कुल आप कीजिए। कभी-कभी शादी की इच्छा है लड़कियों को या लड़कों को, तो अपनी इच्छा से, उस शादी की इच्छा से भी आप lalita trishati का पाठ कर सकते हो। कभी कोई कोर्ट केसेस वगैरह चल रहे हैं तो उसमें भी सफलता प्राप्ति के लिए आप देवी से यह अनुष्ठान लेकर के आप कर सकते हो। अनुष्ठान के लिए कम से कम इसको 300 बार पढ़ना चाहिए। पढ़ते समय जो ध्यान रखना है, सबसे बेस्ट डे होता है शुक्रवार और पूर्णिमा, तो ये दो दिन यदि आप करोगे तो ज़्यादा अच्छा है। ग्रहण के दिनों में और ज़्यादा अच्छा है, और नवरात्रों के दिनों में तो रोज़ ही पढ़िए। diwali के दिनों में तो तीन दिन, हाँ तीन दिन diwali के पहले वाले तीन दिन से आप लोग पढ़ना शुरू कीजिए। ऐसे ऐसे शुभ मुहूर्त हैं। मैं तो कहूँगी जीवन पर्यंत यदि किसी को जीवन में भोग और मोक्ष दोनों की कामना हो, उसको जीवन पर्यंत lalitha sahasranama और lalita trishati करना चाहिए। अब रोज कर सके तो ग्रेट है, नहीं कर सके तो रोज lalita trishati करें, एक दिन शुक्रवार के दिन lalitha sahasranama कर लीजिए। ऐसे आपकी जो भी आपका समय हो उस समय के अनुसार आप लोग कर सकते हैं। हाँ, लेकिन एक ही बात है, srividya में शुद्धता अनिवार्य है, अपनी आदतों को आपको बदलना पड़ेगा। ठीक। दूसरा, अब इसमें मैं पढ़ने चलूंगी तो अलग-अलग पुस्तकों में, अलग-अलग पब्लिकेशंस में, प्रकाशन में न्यास की विधियां दी गई हैं, कहीं-कहीं न्यास की विधियां नहीं दी गई हैं। तो मैं अभी न्यास नहीं समझा रही हूँ क्योंकि lalitha sahasranama के जो वीडियो सीरीज़ है उसमें न्यास पूरी बता दी गई है। तो यदि किसी को न्यास जानना हो तो आप लोग प्लीज़ lalitha sahasranama की वीडियोस चैनल पर हैं, आप वहाँ जाइए, न्यास विधि के जो वीडियोस हैं उनको आप देखिए तो आप सीख जाएंगे। अगर किसी को न्यास नहीं आता है और केवल वो नाम पढ़ रहे हैं तो उसमें भी ठीक है, कोई ऐसी आपत्ति उसमें नहीं होगी और वही फल मिलेगा, चिंता मत करना।
अच्छा, इसमें दो बातें होती हैं, lalita trishati की नामावली होती है और lalita trishati के स्तोत्र होते हैं। तो शुरू शुरू में मैं हमेशा सबको कहती हूँ कि पहले नामावली पढ़िए। नामावली पढ़ने से क्या होगा, प्रैक्टिस हो जाएगी और आसानी से फिर आप स्तोत्र में जा सकेंगे। तो एक पंद्रह बीस दिन तो आप नामावली रोज पढ़िए, तो पढ़ने से फिर वो आदत पड़ जाएगी, फिर स्तोत्र कर, कर सकते हैं। फिर बात आती, कई लोग अर्चना के लिए पूछते हैं कि किस पर कैसे करना चाहिए, तो माँ की तस्वीर को आप सामने रख सकते हो, अच्छी से ललिता माँ की तस्वीर को। किसी के घर में यदि sriyantra है तो sriyantra रख सकते हैं। कुमकुम से यदि किसी को अर्चना करना है नामों से कुमकुम से कर सकते हैं, चावल से कर सकते हैं, फूलों से कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स, किशमिश, काजू तीन सौ तीन सौ ऐसे कर सकते हो। फूलों की पंखुड़ियों से कर सकते हो, फूलों में गुलाब के फूल, मोगरा के फूल, जो भी आपको फूल अच्छे सीजन के मिलते हो, चंपा के फूल इत्यादि सभी फूलों से आप इसको कर सकते हो। फिर वो जब और एक बात और ध्यान रखनी होती है, जब भी आप पूजा पाठ करें पानी का एक ग्लास जरूर अपने सामने रखें, और वो पानी एक तो देवी को हम प्रसाद जैसे नैवेद्य से भोग लगाते हैं और फिर वही हम प्रसाद ग्रहण करते हैं, तो इसी पानी को कहते हैं अभिमंत्रित पानी। जब आपने ग्लास वहाँ रख दिया और आप ये मंत्र पढ़ रहे तीन सौ, तो वो आपकी जो वाइब्रेशन है वो पूरे उस जगह को अभिमंत्रित करती है, तो इसीलिए वो पानी भी अभिमंत्रित हो जाता है। और अब हम लोग जो नाम पढ़ेंगे उसमें आप समझ लेना कि पानी ही माँ का स्वरूप है, जल का स्वरूप, जल ही माँ का स्वरूप है, तो वो जल अभिमंत्रित हो जाता है। उसको आप लोग रोज पी सकते हो, प्रसाद रूप में बांट सकते हो, उसको बॉटल में भर के फ्रिज में भी रख सकते हो रोज के रोज, और रोज उसको उसी प्रसाद प्रसादी जल को पियो। प्रसादी जल पीने से आप देखोगे कि आपकी बुद्धि बहुत प्रखर होने लगेगी और बहुत आपके जीवन की बाधाएं कट जाएंगी। और सभी को प्रसादी जल घर में दो, वही प्रसादी जल छिड़को हर जगह, तो ये अभिमंत्रित जल हो जाता है। ग्लास रखना है देवी के सामने, उनको भोग लगाना है कि देवी आप भोग लगाइए और मैं ये मंत्र पढ़ रही पढ़ रही हूँ पढ़ रहा हूँ, और आप अपना पूरा मंत्र पढ़िए। और उसके बाद मंत्र हो जाने के बाद फिर वो प्रसादी वाला जल फिर आप बांटिए, लीजिए सबको, और फ्रिज में रख दीजिए बाकी का जल, भोजन में चढ़ा दीजिए जहाँ भी, ठीक है। तो ये हो गया प्रसादी जल, उसी को कहते हैं अभिमंत्रित जल। अब तो और एक पूजा करने, जब भी आप बैठो तो एक देवी का जरूर दिया दीपक लगाओ। कई बार लोग आलस करते हैं, कई बार पूछते हैं दीपक लगाना जरूरी है, बिल्कुल दीपक लगाओ, क्यों नहीं लगाओ, एक दीपक लगाओ, दीपक नहीं है तो कैंडल ही लगा लो, लेकिन लगाओ। जहाँ दीपक जलता है, जहाँ अगरबत्ती जलता है, जहाँ लोबान धूप इत्यादि लगाते हैं अगर इत्यादि, उस घर में फिर अगर कोई बाधा होगी ना नेगेटिव एनर्जी की, वो निकल जाती है, इसलिए जरूर करो आप। तो और घर में गंगा जल का छिड़काव, गोमूत्र का छिड़काव, ये सब कुछ बहुत पवित्र करता है घर को और सारी नेगेटिव एनर्जी निकल जाती है, ठीक है। तो ये सारे बातों को आप ध्यान रखिए। अब हम लोग lalita trishati स्तोत्र के नामों के अर्थ को समझते हैं। जो देवी का जो पंचदशाक्षरी मंत्र है, पंद्रह अक्षर का, उन्हीं अक्षरों के ऊपर ये सारे मंत्र जो नाम बने हैं lalita trishati के। तो पंद्रह अक्षर हैं, हर अक्षर का बीस नाम है। तो इस प्रकार से तीन सौ अक्षर इस प्रकार से यहाँ पर आकर के बने हैं, तीन सौ नाम बन गए हैं। चलिए अब हम लोग नाम में चलते हैं। श्री हयग्रीव उवाच। ककार रूपा कल्याणी कल्याण गुणशालिनी कल्याण शैल निलया कमनीया कलावती। ये जो नाम है इनको पढ़ने से क्या क्या प्राप्त होता है, मैंने पहले ही कह दिया, भुक्ति और मुक्ति दोनों। श्रीमद् भागवत में उनके ग्यारह स्कंद में एक श्लोक आता है जहां कहते हैं कि भक्ति परेशानुभावो विरक्तिर अन्यत्र चैसा त्रिक एक कालः प्रपद्यन्यमानस्य यथाश्नतः स्युस तुष्टि पुष्टि क्षुद अपायो अनुघासम। कि जैसे किसी को भोजन दो तो भोजन लेने से भूख मिट जाती है और संतुष्टि मिलती है और शरीर पुष्ट होता है। तो भूख मिटना, संतुष्टि मिलनी, तुष्टि और पुष्टि, ये सब कुछ केवल भोजन प्राप्त करने से हो जाता है। ऐसे ही जब हम भगवान के नामों का, देवी के नामों का जब जाप करते हैं, ये तीन सौ नाम जो है ना, ये देवी का कीर्तन है। इनके जाप करने से भक्ति, पराभक्ति प्राप्त होती है और उसके साथ साथ विरक्ति ये भी प्राप्त हो जाती है और उसके साथ साथ एक और चीज़ प्राप्त होती है, अनुभव। सो भक्ति, विरक्ति और अनुभव, देवी का अनुभव। कैसा अनुभव? एक तो अगर आप छोटी चीज मांग रहे हो पूरी हो जाने वाली है, तो आपको लगता है अरे मैंने किया, हो गई मेरी मेरी इच्छा पूरी। दूसरा अनुभव, जितना प्रेम होगा देवी से ना और जितनी तन्मयता आपकी साधना में होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, देवी हृदय में आकर के बैठ जाएगी। हमेशा बैठी ही है लेकिन आप देख नहीं पाते। तो वो जो हृदय की जो जो ग्रंथियां हैं वो टूट जाती हैं और वहाँ पर जो माया का पर्दा है वो हट जाता है और वहीं पर देवी का अनुभव होता है। तो कैसे होता है ये? केवल नाम के प्रभाव से। तो ऐसे ये प्रभावशाली मंत्र हैं। एक एक मंत्र भगवान के नामों को लेना या या देवी के नामों को लेना, ये देवी के गुणगान करना है, ये देवी का कीर्तन है, ये देवी का स्मरण है। तो उसको हम लोग अब कर रहे हैं। पहला नाम है ककार रूपा। हे देवी, आप क ककार रूप रूपी हो। तो क क से जितना भी अक्षर आप सोच सकते हो, जितने भी शब्द आप सोच सकते हो, क अक्षर पहला अक्षर है वर्णमाला का। तो कहते वो पहला अक्षर वो आप ही हो। क से काल आप ही हो, क से काली आप ही हो, क से कृष्णा आप ही हो, ऐसे। तो क जो पहला अक्षर है और उससे जितने भी आकार निकलते हों, क का आकार और क से जितने आकार, वो जो कुछ भी निकलते हैं वो है काका, वो आप ही हो, ककार रूपी। और ककार रूपी से अब यहाँ पर अलग अलग नाम आ जाएंगे, कल्याणी, कल्याण गुणशालिनी इत्यादि। तो ये क से एक अर्थ हुआ। दूसरा अर्थ है, हम लोग श्रुतियों में कहते हैं कम ब्रह्म, खम ब्रह्म। तो कम ब्रह्म यानी कम यानी परमानंद, तुम परमानंद स्वरूपी ब्रह्म हो, कम ब्रह्म। तो कम का अर्थ हुआ परमानंद, खम ब्रह्मा यानी आकाश, तुम ही आकाश स्वरूपिणी हो। एक और अर्थ आता है कम यानी स्वर्ग। एक और अर्थ आता है कम यानी ज्योति, ब्रह्म ज्योति। कम यानी वो रोशनी जो पूरी विश्व को रोशनी देती है, वो हो गया कम। एक और अर्थ है कम का, कम यानी जल। देवी क्या है? जल स्वरूप। मैंने आज शुरू ही इससे से किया, जल रखना, वो जल ही देवी है। क से कामाख्या, ठीक है, आपको पता है कामाख्या में क्या होता है? कामाख्या में जल की पूजा होती है। वहां पर देवी एक शिला है और शिला जल में डूबी होती है। कामाख्या के जितने मंदिर है जल में ही है। कामाख्या का एक मेला होता है, अम्बुवासी मेला, तो वो अम्बु यानी जल, तो क कार रूपा, क यानी वो जल, कौन सा जल? जिस जल में ब्रह्मा जी थे। आप लोगों का कथा पति पता है, सृष्टि हुआ, सृष्टि जब होने लगी तो ब्रह्मा जी प्रकट हुए, लेकिन ब्रह्मा जी बहुत वर्षों तक तो एक जल में ही रहे, उनको पता ही नहीं चल रहा मैं कहाँ से इस कमल में आ गया। उस जल में वो कमल खिला और कमल ना नारायण, हमने जो कहानी सुनी है नारायण के नाभि से कमल खिला, कमल में ब्रह्मा जी निकले, तो वो पहले थे, तो उसको चले मैं कहाँ आ गया, और यहाँ वहाँ जल देख रहे हैं, अंधियारा है, जल है, जल है, जल है, और वो कमल में वो ऐसे तप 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 उन्होंने कमल को किया, उसमें से आवाज़ आई, तो फिर उन, ऐसे उनको लगा कि मुझे तप करना चाहिए, लेकिन वो जो जल है ना, जिस जल ने इनको धारण किया, उस जल से ही वो कमल निकला और उस कमल में ही ब्रह्मा प्रकट हुए। वो जो जल है जिसने उनका पोषण किया, वो जल क रूपी, ककार रूपी, वो है माँ lalita, माँ त्रिपुरा। माँ के गर्भ में आप आते हो, आप इतने से होते हो बीज जैसे, और माँ के पेट में क्या होता है? जल। जब बच्चा निकलता है तो कितना तो जल निकलता है, तो जल पूरे इस शरीर को, पूरे शरीर में रक्त बहता है। रक्त किसका किसका अंश है? जल। तो माँ जो, माँ का जो स्वरूप है ककार रूपिणी, वो होता है जल। माँ को कहते हैं जीवदानी, जो जीवों को दान दे। अब जीवदानी यानी ये शरीर किसे चलता है? प्राण से। प्राण कहाँ से आता है? तो श्रुति में कहा जाता है अन्यमयम ही सौम्य मनः आपोमयः प्राणः, कि प्राण जो है वो आपोमय, वो जल स्वरूप है। हम जो अन्न लेते हैं वो अन्न प्राण शक्ति है, वो शक्ति का संचार करती है, वो वो मन इत्यादि जो हमारा जो प्रकट होता है वो प्रकट होता है। लेकिन प्राण क्या है? कहते आपोमय प्राण, देवी प्राण स्वरूप है। कम का अर्थ है जल। एक शब्द होता है हमारे यहाँ, आप लोगों ने भजन सुना होगा, नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम, सुना है ना? कंज, अब इसमें दो वर्ड आ गए ना, दो शब्द हो गए ना, दो अक्षर, कन और ज। कंज का अर्थ होता है कमल, है ना? तो कंज, कन हुआ जल और ज हुआ जन्मा हुआ, तो कंज हुआ कि जल से जन्मा हुआ कमल। और हमारे रामचंद्र कैसे हैं? नवकंज लोचन, जिनकी आंखें कमल के जैसे हैं। तो क से कंज, क से कमल। तो हमारी lalita क्या है? जो कमल जैसी है। lalita की आंखें कैसी हैं? कमल जैसी हैं। lalita के हाथ कैसे हैं? कर कमल हैं। हमारे सारे भगवानों के हाथ कर कमल होते हैं। lalita के चरण कैसे हैं? चरण भी कमल जैसे ही हैं, चरण कमल। तो क से इतने सारे अर्थ, लेकिन आपको जो याद हो, जल, जब आप जल रखेंगे देवी माँ के सामने, यही याद रखना कि ये जल, ये, ये जल ही देवी का स्वरूप है। इस जल को हम नमस्कार करते हैं। तो ककार रूपणीय, जो कुछ भी क से तुम्हें दिखाई दे, सब में वही काली, वही कमल, वही कमलिनी, वही कृष्णा, वही काल, वही ककार रूपा, उनको हम नमस्कार करते हैं। अब ये ककार रूपा दूसरा नाम है कल्याणी, जो सबका कल्याण करे। भगवान को विष्णु सहस्त्रनाम में, स्कंद पुराण <clears throat> में कहते हैं भगवान को श्री हरि कैसे हैं? सर्वदा सर्वकार्येषु नास्ति तेषां मंगलम येषां हृदयस्थो भगवान मंगलाय तनोहरि। जिनके हृदय में भगवान हरि रहते हैं उनके जीवन में अमंगल होता ही नहीं है। और जहां भगवान हरि होंगे वहां हरिप्रिया तो होगी ना। हरिप्रिया के बिना भगवान रह सकते हैं? नहीं। तो जहां हरि है वहां हरिप्रिया है, और जहां हरिप्रिया है वहां केवल कल्याणी कल्याण होने वाला है। तो ऐसी ये कल्याणी है। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। सर्वमंगल मांगल्ये वो है कल्याणी। तो ऐसी कल्याणी को हम नमस्कार करते हैं। इनके नाम लेने मात्र से जो कुछ भी हमारे मन से होगा, जो भी हमारे वाचा से होगा, जो हमारे क्रियाओं में होगा, वो सब कुछ मंगल में होगा, सब कुछ कल्याण में होगा। lalitha sahasranama में भी इनका नाम आता है कल्याणी। और कल्याणी इनका जो विग्रह रूप है, प्रयाग में आप लोग जाना, देवी के प्रयाग में कल्याणी स्वरूप में देवी साक्षात विराजमान है। तो lalita tripurasundari के चार जगह है जहाँ पर जाना चाहिए दर्शन करने lalita tripurasundari के भक्तों को। प्रयाग में आलोपी है, प्रयाग में कल्याणी है। नैमिषारण्य में ललिता माँ साक्षात प्रकट हुई थी, उनका स्वरूप और विंध्याचल, और उसके अतिरिक्त कोई बनारस जाते हो तो vishalakshi, तो ये सारे कल्याणी रूप में ही माँ है। तो कल्याणी नमः। और कल्याण कल्याण गुण शालिनी नमः। देवी कल्याण गुणशालिनी है कि सारे के सारे गुण कल्याण करने वाले उन्हीं के अंदर हैं। कल्याण शैल निलयाय नमः। शैल यानी पर्वत, जो कल्याण रूपी पर्वत जिनका निलय है, जहां वो निवास करती हैं, या जिनका जब वो कल्याण करती हैं तो कल्याण पर्वतों के जैसे, कि पर्वत कितने बड़े बड़े हैं, आप देख सकते हैं पर्वत, नाप सकते हैं पर्वत को? नहीं नाप सकते। तो जब माँ जब कल्याण करती है किसी के ऊपर तो ऐसे ही पर्वत की तरह, और कैसे स्थायी कल्याण, ऐसा नहीं कि कल्याण के और आज की अकल नहीं, नहीं नहीं, माँ का जो कल्याण है वो स्थायी कल्याण है। माँ भुक्ति देती है, माँ मुक्ति देती है। मुक्ति तो स्थायी कल्याण है ना, तो माँ मुक्ति भी देने वाली, माँ भुक्ति भी देने वाली, तो ऐसी जो माँ जो कल्याण गुणशालिनी है और कल्याण शैल निलया, जो सबका कल्याण करती है, जो पर्वत जैसा कल्याण करती है, जो कल्याण रूपी पर्वत में जो निवास करती है, उनको कहते हैं कल्याण गुणशालिनी कल्याण शैला शैल निलयाय नमः। कमनीयाय कमनीयाय नमः। हे देवी आप कमनीय हो। कमनीय मतलब सबसे डिजायरेबल, जिस जिसको हम सबसे ज़्यादा चाहते हो, जो सबसे सुंदर हो। सबसे ज़्यादा किसको चाहते हैं? जब कोई सुंदर होता है तो हमारी इच्छा होती है ना ये हमारा हो। लेकिन एक बात, हमें सबसे ज़्यादा चाहत उनसे होती है जिनके पास हम बैठते हैं और हमें अच्छा लगता है, जिनके पास हम बैठते हैं हमें आनंद मिलता है। तो देवी के अलग अलग स्वरूप lalitha sahasranama में आता है। चारु हासा, आहा देवी इतना सुंदर मुस्कुराती है कि देख के आनंद आ जाता है। इसीलिए देवी को देखने में मन करता है। चारु रूपा, देवी का रूप इतना सुंदर है कि लगता है बस देखते ही रहो, निहारते रहो, कब उनको गले लगा लो।
शरद चंद्र निभानना, देवी का जो मुख है वो पूर्णिमा के चांद जैसा चमकता है, तो लगता है हाय देवी को, ये देवी को गले लगा लो। और एक बात, देवी को गले लगाने का मन क्यों करता है? क्योंकि वो श्री माता, श्री महारागनी, वो सबकी माता है। और इतना ही नहीं है, माता मतलब किससे, नीचे की एक कीट से भी, है ना, एक कीट से लेकर के ऊपर तक, जहां तक ब्रह्मा जी तक, सबकी जो माता है वो देवी है, इसलिए उनके ऊपर और ज्यादा प्यार आता है। तो श्री माता आब्रह्म कीट जननी, ये नाम आता है उनका lalita sahasranama में। और एक बात, वो विश्व माता है तो नाम वैसा आता है। और एक बात, जगत धात्री है वो, lalita sahasranama में आता है। तो जिसने जगत को जगत को पकड़ के रखा है, जो विश्व की माता है, जो हमारी माता है, माता के ऊपर तो ऐसे ही प्यार आता है। तो ऐसा जिसके ऊपर प्यार आता है, उस दिल करता है ना उनको ले लें, हम पकड़ लें, वो ही हमारी है। तो कमनिया का अर्थ वो हुआ कि जिसको हम सबसे ज्यादा चाहते हैं, जब सबसे ज्यादा, और सबसे ज्यादा इन्हीं को चाहेंगे ना। ये इनका और एक कई भी नाम आता है lalita sahasranama में, आनंद कलिका, जो आनंद देने वाली हो, शिवानंद प्रदायिनी, हमको ही आनंद देने वाली नहीं है, शिव जी को भी आनंद देने वाली हैं। ऐसी जो शर्मदा, जो प्रसन्नता देती हैं, सुख प्रदा, सुख देने वाली, सबकी माता। और माता के गुण, दुराचार शमनी, कि दो हम जो हम हमसे कभी कई अपराध बन जाते हैं, जो हमारे सभी अपराधों को दूर कर दे, वो दुराचार शमनी, ऐसी जो माता कि दुराचार को हमारे अंदर से दूर कर देती हूँ, ऐसी माता। अनर्घ्या, कैवल्य पददायिनी, जो हमको कैवल्य का पद दे दे, ऐसी माता। प्रेम रूपा, lalita sahasranama में उनका एक नाम आता है प्रेम रूपा, प्रियंकरी, प्रेम देने वाली। और एक बहुत सुंदर नाम आता है lalita sahasranama में, आबाल गोप वीदिता, कि छोटे छोटे बच्चे लोग, और वो ऐसे चरवाहे के बच्चे लोग जो स्कूल भी नहीं जाते हो, उनको वो भी माँ को जानते हैं, lalita माँ को जानते हैं। ऐसी जो माँ, अज्ञान ध्वांत दीपिका ज्ञानदा, जो अज्ञान को दूर कर दे, जो ज्ञान देती हो, ऐसी माँ जो इतना कुछ लुटाती हो, कल्याण करने वाली। इतना सब लुटाने के बाद भी माँ निष्कामा है, उसको कुछ नहीं चाहिए। वो कमनिया, हम उनको चाहते हैं लेकिन वो कुछ नहीं चाहती। हमको उनसे प्यार है तो वो हमको प्यार दिखाती हैं, उनको मोह नहीं है। ऐसी जो प्यारी सी माँ है, कल्याण गुण निलिया, कल्याण देने वाली, कल्याण करने वाली, ऐसी माँ को हम नमस्कार करते हैं। ये कमनिया है जिस सब सब लोग इनको पाना चाहते हैं। कलावती, हर प्रकार की कलाएं इनके अंदर हैं।
हम लोग पढ़ते हैं तो lalitha sahasranama, उसमें अलग अलग उनके नाम आते हैं कलावती के रूप में। तो जैसे क्या आता है, कलालापा, कलात्मिका, कलावती। कलालापा यानी कि वो जब बात करें ना तो उनकी वो जो जिस तरीके से बात करती है ना, उनके बात करने के स्टाइल से तो सरस्वती को राग मिलता है, धुन। तो बात भी कर दे ना माँ तो ऐसे लगता है कि संगीत है, निकल रहा है मुंह से। कलात्मिका, सारी कलाओं जो कुछ भी यहाँ संसार में है ना, वो सब उन्हीं से आया। कला नाथा, सभी कलाओं के नाथ वही हैं। कला माला, सभी कलाओं की माला मतलब उन उन्होंने धारण करके रखी है। कला निधि, ऐसे अलग अलग नाम है देवी का। लास्य प्रिया, जिनको डांस बहुत अच्छा लगता है। नाद रूपा, नाद रूपिणी। और गान लोलूपा, जिनको गाना सुनना अच्छा लगता है। और साम गान प्रिया, जिनको सामवेद गा इत्यादि गाना इनको अच्छा लगता है। ऐसी जो देवी हैं उनका नाम है कलावती। तो हमारी माँ जो कलावती है उनको नमस्कार है। और दूसरा वाला कमलाक्षी कलमशघ्नी करुणामृत सागरा कदम्ब काननावासा कदम्ब कुसुम प्रिया। कमलाक्षी, कमलाक्षी यानी कमल की जैसे जिनकी आंखें हैं। और कमल की ना आंखें इतनी बड़ी बड़ी हैं, ऐसी नहीं है छोटी छोटी आंखें हमारी ऐसी, यहाँ से लेके यहाँ तक। क्यों? चंचल है बहुत आंखें, ठीक है ना, तो यहाँ से लेके वहां तक, तो यहाँ पर रहेगा ना, तो यहाँ पर पीछे भी कोई है ना डिवोटी अगर भक्त, उसको भी माँ देखती है। और कमलाक्षी यानी कमल ठंडा करने वाला होता है, तो उनकी आंखों को देखने मात्र से जो कुछ भी हमें संताप था, जो कुछ भी परेशानी थी, हमको संसार का बुखार लगा हुआ है ना, काम क्रोध लोभ मोह मद इतना परेशान कर रहे हैं, उस बुखार में तपे तपे जब हम माँ को पकड़ते हैं ना और माँ के नेत्रों को देखते हैं ना, हाँ हाँ कमल के नेत्र देखते ही हृदय को ठंडक मिल जाए। इसलिए उनका नाम है कमलाक्षी। कलमशघ्नी, मैंने अभी कहा बहुत सारे हमारे अंदर काम क्रोध लोभ मोह मद इत्यादि के जो जो मल इकट्ठे हो गए हमारे चित्त के ऊपर, उनको जो दूर कर दे। lalitha sahasranama में उनका नाम आता है राग मथनी, मदनाशिनी, निरागा रागमथनी, मोहनाशिनी। यही तो हमको परेशान करते हैं ना, मोह मद, संसार में राग, पाप हमसे बनते हैं, तो उनका नाम आता है पाप नाशिनी। हम जगह जगह में क्रोध करते हैं, क्रोध शमनी। संशयग्नि, हमारे मन में इतने डाउट संशय, उनको जो दूर करती हैं। भय नाशिनी, जो भय को दूर करती हैं। इतने गुण जिनके अंदर हैं वो है कलमशग्नि।
शंकराचार्य सौंदर्यलहरी में कहते हैं, माँ अयस्पर्शे लग्नं सपदि लभते हेम पदवीं यथा रथ्यापात शुचि भगवती भवति गङ्गौघमिलितं तथा तत्पापै अतिमलिन मन्तरमम यदि त्वयि प्रेम्णासक्तं कथमिव न जायेत विमलम। कहते हैं कि हे माँ, जैसे चिंतामणि के पास लोहे को रख दो तो वो उसके स्पर्शमणि हो, उसके पास लोहे को रख दो, उसके स्पर्श से वो लोहा सोना बन जाता है। जैसे गंदी नालियाँ हों, वो गंगा में चली जाएंगी तो भी वो पवित्र हो जाएंगे, वो जल जल पवित्र हो जाता है। ऐसे ही माँ कोई रातों दिन आपका स्मरण करे तो उससे हजारों अपराध भी बने हों तो भी क्या वो, वो अपराध क्षमा हो जाते हैं, वो पाप नष्ट हो जाते हैं, केवल अगर किसी का मन और हृदय केवल आपसे जुड़ा हो। ये है माँ। तो उनको कहते हैं कलमश अग्नि की, हर प्रकार के कलमश, हर प्र, हर प्रकार के पापों को जो नष्ट कर देती हैं, वो उन, उन माँ को हम नमस्कार करते हैं। करुणामृत सागरा, करुणा की, करुणा की जो सागर है, ऐसी वैसी करुणा नहीं, अमृत रूपी करुणा की जो सागर है कि माँ को याद करने मात्र से अमृतत्व प्राप्त हो जाता है। और सागर की तरह है कि ऐसा नहीं कि आज करुणा किया, सागर में कितनी लहरें आती हैं, तो माँ करुणा की सागर है। ऐसी माँ को हम नमस्कार करते हैं। कदम्ब कानन वासना, कदम्ब कानना वासा, जो कदम्ब के वन में रहने वाली, कदम्ब के वन में, कदम के वन में श्री कृष्ण रहते हैं, कदम के वन में राधा रानी रहती हैं। माता का एक नाम है श्री, ठीक है ना, और हम राधा रानी को कहते हैं श्री जी। तो कदम्ब कानन में, कदम्ब कानन में जो रहती हैं, जिनको कदम के पुष्प पसंद है, कदम के वनों में रहने वाली ऐसी माता को हम नम, नमस्कार करते हैं और कहते हैं कदम्ब कुसुम प्रिया, जिनको कदम्ब का पुष्प बहुत पसंद है। कदम का एक अर्थ होता है चैतन्य, चैतन्य रूपी पुष्प, हमारा जो मन, मन रूपी पुष्प जो पवित्र है, उसको माँ, माँ को वो बहुत अच्छा लगता है। तो ऐसे भक्त अब जिनका मन पवित्र हो, जिनकी चेतना पवित्र हो, उसी को कदम्ब कहते हैं। माँ उस कदम रूपी पुष्प को ग्रहण करती है, इसलिए माँ को कदम्ब कुसुम प्रिया कहते हैं। एक श्लोक आता है जिसमें चैतन्य के बारे, चैतन्य जो यह जो सुमन है उसके बारे में कहते हैं, कहते हैं अहिंसा प्रथमं पुष्पम पुष्पम इंद्रिय निग्रहा सर्वभूत दया पुष्पम क्षमा पुष्पम विशेषतः ज्ञान पुष्पम तपः पुष्पम शांति पुष्पम तथैव च सत्यम अष्टविधम पुष्पम विष्णु प्रीतिकरम भज भवेत्। कि भगवान विष्णु को भी कदम बहुत अच्छा लगता है। कदम यानी पुष्प, बट कैसा पुष्प? पुष्प का दूसरा नाम होता है सुमन, सुंदर मन। लेकिन कौन सा मन सुंदर हो सकता है? कहते वही मन सुंदर होता है। आठ प्रकार के पुष्प उनको अच्छे लगते हैं। क्या? जिस मन में अहिंसा है, जो किसी जीव पर अहिंसा नहीं करता, जो व्यक्ति सपने में भी कहीं हिंसा नहीं करता, सपने में भी जो कभी किसी को हिंसा नहीं करता। हिंसा किससे होती है? मन से, वाणी से, क्रिया से। न मन से, न वाणी से, न क्रिया से। किसी को सताना नहीं, किसी को दुखी नहीं करना, वही जो अहिंसा रखता है उसका मन सुमन है। ये प्रथम पुष्प भगवान को पसंद है, देवी को पसंद है। दूसरा पुष्प इंद्रिय निग्रह, यहाँ वहाँ इंद्रियों संसार में चल रही हैं, उनको निकाल करके भगवान में लगाना, ये दूसरा पुष्प। तीसरा पुष्प सर्वभूत दया, सभी जीवों के ऊपर दया। चौथा पुष्प सबको क्षमा, क्षमा पुष्पम। और पांचवा पुष्प ज्ञान पुष्प। छठवां तपा पुष्प, शांति पुष्प और सत्य के रास्ते पे चलना, सत्य आचरण करना, ये आठवां प्रकार का पुष्प है। ऐसा जो पुष्प होता है यही कदम पुष्प के गुच्छे हैं। ऐसे पुष्प देवी को पसंद है। समझ में आई बात? ये गुण देवी को पसंद है। कंद, अभी आगे का श्लोक, कंदर्प विद्या कंदर्प जनका पांग वीक्षणा कर्पूर वीटी सौरभ्य कलोलित कुकुप्तटा। ये तीसरा श्लोक हो गया। कंदर्प विद्या, ये जो देवी की जो विद्या है, तो कंदर्प यानी कामदेव, कामदेव ने देवी की आराधना की थी। इसकी कथा त्रिपुरा रहस्य में आती है और उन्हीं की आराधना की वजह से कामदेव के अंदर इतनी शक्ति है, अनंग रूप में वो रहते हैं। कामदेव उनके प्रथम भक्त हैं और ललिता देवी को बहुत प्रिय हैं, तो उनकी जो विद्या है उसको कहा गया कंदर्प विद्या। कंदर्प जनका पांग वीक्षणा, कि कंदर्प को भगवान ने जला दिया था शिव जी ने गुस्से में कामदेव को, तो वो जल गया। तो रति आई रोते हुए माँ के पास, तो रति ने रति ने इतनी प्रार्थना करी तो माँ ने केवल अपने नेत्रों से देख लिया, देखने मात्र से वो जीवित हो गया। और उनको माँ ने, वो अनंग है, उनको माँ ने अपने नेत्रों में ही बसा लिया है, तो वो माँ के नेत्रों में ही रहते हैं। तो ऐसे जो कंदर्प विद्या जिन्होंने माँ को भजा और कंदर्प को जिन को जिन्होंने जीवित किया, ऐसी माँ को नमस्कार है। कर्पूर वीटी सौरभ्य कलोलित ककुप ककुपतटा, कि वो देवी जिनके मुख से बहुत सुंदर खुशबू आती है, किसकी?
तांबुल इत्यादि की, कि तांबुल जब हम भोजन किसी को अर्पित करते हैं तो लास्ट में उनको पान और तांबुल अर्पित करते हैं। तो कहते हैं जिनके मुख से ऐसी खुशबू आती है कि वो खुशबू सभी दिशाओं में फैल जाती है। तो तांबुल की खुशबू, कर्पूर की खुशबू और ऐसी जो देवी हैं, lalitha sahasranama में कहते हैं नित्य तृप्ता सदा तुष्टा, ऐसी जो देवी हैं इनको हम नमस्कार करते हैं। शंकराचार्य कहते हैं एक परा पूजा में, नित्य तृप्तस्य नैवेदस्तांबुलम च कुतो विभो, कि आप तो सदा तृप्त रहती हैं, मैं आपको क्या दूं, ये तांबुल मैं आपको अर्पित करता हूं तृप्ति के लिए, लेकिन आप तो सदा तृप्त हैं। फिर भी भक्ति भावना के लिए हम माँ के मुख का जब स्मरण करें तो माँ तांबुल चबा रही हैं, मुख से कर्पूर की खुशबू आ रही है और वो खुशबू सब जगह व्याप्त है। चौथा, कली दोष हरा कंज लोचना कम्र विग्रहा कर्मादि साक्षिणी कारयत्री कर्म फलप्रदा। कली दोष हरा, कली, कलयुग का जो भी दोष है इसको जो हरने वाली है। भागवत में एक श्लोक आता है, कले दोष निधे राजन ह्यस्ति एक महान गुणा कीर्तना देव कृष्णस्य मुक्त संग परम व्रजेत कृते यद ध्यायतो विष्णु त्रेतायां यजतो मखै द्वापरे परिचर्यायां कलौ तद तद हरि कीर्तनात्। कहते हैं कि कल कलयुग में बहुत दोष हैं, लेकिन एक महान गुण है, क्या? भगवान के कीर्तन से मुक्ति। अब यहाँ हम 300 नाम कर रहे हैं, 300 नाम से मुक्ति। तो कली जब कहते हैं कि क, कली दोष हरा, देवी कली दोष हरा है कि कलयुग में हजारों दोष हैं, बड़ा मुश्किल है इससे निकलना, लेकिन अगर कोई lalita trishati भज रहा है, कोई माँ lalita के भजन कर रहा है, कोई सहस्त्रनाम पढ़ रहा है, सारे दोष उसके दूर हो जाएंगे, उसे चिंता करने की जरूरत नहीं। खंजलोचना, जिनकी आंखें कमल के जैसे है, कम्र विग्रहा, जो बहुत कमनीय है, बहुत यंग, बहुत कम उम्र की दिखाई देती हैं, ऐसी जो देवी हैं उनको हम नमस्कार करते हैं। lalitha sahasranama में नाम आते हैं राकेंदु वदना, जिनका चंद्रमा के जैसे मुख है, रति रूपा और शोभना आकृति, मतलब जिनकी आकृति ही पूरी इतनी शोभना है, और मंगलाकृति, जिनको देखते ही मंगल मंगल रूप है, जो मंगल आकृति, ऐसी जो देवी हैं। महालावण्य शेवदी ही, जिनका लावण्य बहुत ज़्यादा है, तो ऐसी जो देवी है उनको नमस्कार है। तो कमर विग्रह का अर्थ है कि बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, ऐसी कमर विग्रह। कर्मादि साक्षिणी, जो जीवों के कर्मों को देखती हैं। lalitha sahasranama में एक नाम आता है विश्व साक्षिणी, हम जो कुछ भी करते हैं उसकी वो साक्षिणी है। तो यहाँ पर जो भी हमसे कर्म होते हैं उनको देखने वाली वही है। lalitha sahasranama में एक नाम आता है पुण्य पुण्य फल प्रदा, जो भी हमने पुण्य किया और जो भी हमने पाप किया उसके फल को देने वाली वही है। तो कर्मादि साक्षिणी, कारयत्री, कर्ता कारयिता च स, सब कुछ जो संसार में हो रहा है करने वाली वही है, उन देवी को हम नमस्कार करते हैं। कर्म फल प्रदा, यही बात हमने अभी थोड़ी देर पहले कही कि जो भी हम कर्म कहते हैं उन सब का फल देने वाली वो हमारी माँ ही है। तो ऐसी जो देवी माँ है उनको हम नमस्कार करते हैं। तो इस प्रकार से क अक्षर से, ककार रूपा से शुरू किया, क अक्षर के 20 जो नाम थे उनके अर्थों को हमने अभी समझा। आगे के वीडियो में दूसरा जो अक्षर है पंचदशाक्षरी का, ए अक्षर से उन अक्षरों का हम श्रवण करेंगे। तब तक के लिए माँ सबका कल्याण करे। जय माँ, जय गुरुदेव, राधे राधे, जय श्री कृष्णा।